क्या आपको एक FPV drone लेना चाहिए या फिर एक regular drone? Welcome to day 12 of education. अगर आप मार्केट में ड्रोन ढूंढ रहे हो तो करंटली दो टाइप के ड्रोन्स मिलते हैं। First the FPV type of drone जो बहुत ही कॉम्पैक्ट होते हैं, सुपर फास्ट और उनसे आप बहुत ही क्रेजी मोशंस अचीव कर सकते हो, किसी भी माउंटेन क्लिफ या बुर्ज खलीफा से नीचे ड्रॉप होते हुए या फिर जिगजैग पैटर्न। और इन ड्रोन का फुटेज ऐसा लगता है कि कोई बर्ड एक्चुअली में फ्लाई कर रही है, जो रेगुलर ड्रोन से आप शूट नहीं कर सकते। But the only problem is ये ड्रोन्स कंप्लीटली मैनुअल ड्रोन्स होते हैं and you need a lot of experience to fly them. Plus इनमें अमाउंट ऑफ सेंसर्स भी बहुत ही कम होते हैं और आप इजीली उन्हें क्रैश कर सकते हो। Second type of drones are the normal drones, specially from DJI, जो बहुत ही सिंपल होते हैं फ्लाई करने। उनमें मल्टीपल सेंसर्स लगे होते हैं सो दैट वो ऑटोमेटिक कहीं पे भी क्रैश ना हो। आप उनमें पाथ को ड्रॉ कर सकते हो सो दैट वो उसी पाथ पे ऑर्बिट करें और इनके थ्रू आपको एक स्टेबल एंड सिनेमैटिक फुटेज मिलता है। और इन ड्रोन्स में return to home feature is awesome. तो अगर तो आप एक ड्रोन लेने की सोच रहे हो तो माय फेवरेट इज छोटा सा कॉम्पैक्ट DJI Mini 4 Pro। बहुत ही कॉम्पैक्ट है, इजी टू फ्लाई है एंड लर्निंग एक्सपीरियंस भी बहुत ही सिंपल है। कमेंट में लिख के बताइए आप कौन सा ड्रोन यूज करते हैं। बाय द वे मैंने अपना फर्स्ट ड्रोन खरीदा था 2014 में। ये था day 12 of education. See you tomorrow, take care.